हेलो गाइस, आज हम एक sharara ki cutting करना सीखेंगे। बहुत ही आसान तरीके से। ये कई स्टाइल में कटता है, लेकिन मैं एक कटिंग करके आपको अपने तरीके से दिखा देता हूँ। सिंपल वाला, वैसे बहुत सारे तरीके होते हैं, गेदर वाले बनते हैं, प्लीट वाले बनते हैं, क्रॉस पार्ट में बनते हैं, यानी कि जैसा डबल अम्ब्रेला में बनता है, अम्ब्रेला में बनता है, जैसा चाहिए वैसा बन सकता है। तो देखिए किस तरह का है। मुझे लगता है जिसका है, जो मैम ने दिया है मुझे, उन्हीं मैम का ये फ़ोटो भी है, शायद उन्होंने भेजा है मुझे, तो मैं मुझे ऐसा फील हो रहा है कि उन्हीं का है। तो जो भी है हम इसको कटिंग करके आपको दिखाते हैं। मेजरमेंट आप देख लीजिए कैसा है। तो सबसे पहले एक निशान लगाएंगे। ये पैंट हम कटिंग करते हैं, जो भी हम लेडीज़ पैंट करते हैं उसी तरह का निशान लगा के हम पहले ऊपर का cutting कर लेंगे, यानी कि नी लेंथ तक हम कर लेंगे। तो नी लेंथ उन्होंने सिक्सटीन दिया है, तो सिक्सटीन पे मैंने निशान लगा लिया और इस तरह से निशान लगा के हम बराबर कर लेंगे निशान को। तो जिस तरह मैं कटिंग कर रहा हूँ वो दो तरीके बताऊँगा। इलास्टिक वाला बनाना है तो अलग बनता है, अगर बेल्ट वाला बनाना है तो अलग बनता है, आगे बेल्ट पीछे इलास्टिक बनता है तो अलग बनता है। तो उस तरीके से ये कर सकते हो अलग अलग तरीक़ों से। तो जो भी चाहिए आप कर सकते हो। तो मैं आज इलास्टिक वाला ही बताऊंगा, क्योंकि वो मैम ने जो पहना था वो शायद उन्होंने ही पहना था, उनका ही था वो, तो वो इलास्टिक वाला था। तो फुल इलास्टिक का था, तो मैं फुल इलास्टिक में ही बता देता हूँ आपको। और ये पैनल में भी आप कटिंग कर सकते हो, पैनल पैनल में। तो बहुत तरीके हैं इसको बनाने का, नीचे के फ्लेयर का। तो इस तरीके से पैंट के लिए देखो पहले एक शेप लगाना है, यानी कि देखो मैं किस तरह से हल्का सा शेप लगा रहा हूँ। तो इस तरह से शेप लगा के कटिंग करना है। अभी देखो किस तरह से मैं रखा हूँ, इस तरह से रख के आप एक छोटा सा शेप लगा लो इस तरीके से। आप इलास्टिक वाला करोगे तो थोड़ा कम शेप लगाना है, और अगर इलास्टिक वाला नहीं करोगे बेल्ट वाला, थोड़ा शेप वहाँ पे ज़्यादा लगाना है, क्योंकि वेस्ट के हिसाब से ही वहाँ पे एडजस्ट किया जाता है। तो देखिए हिप जितना है तो नाइन इंच पे हमको लगा लेना है, फोर से डिवाइड करके। तो ये फ्रंट में कोई लूजिंग नहीं देना है, बैक में जाके हम लूजिंग देंगे। और यहाँ पे एकदम सीधा निशान लगा लेना है। अगर इलास्टिक वाला कर रहे हो तो, और नहीं तो थोड़ा सा हल्का सा क्रॉस करके लगाया जाता है, वो भी मैं मार्किंग करके बाद में आपको दिखाता हूँ। तो इस तरीके से निशान एक लगा लेना है, हमारा ये सीधा निशान हो गया है। अभी हम क्रॉस एरिया का निशान लगाएंगे। तो देखिए जितना हमने नाइन इंच लिया था हिप का, वही नाइन इंच हम यहाँ से ले लेंगे। तो ये हमारा हो जाएगा। नीचे ऊपर आप कर सकते हो अपने हिसाब से, जजमेंट वाली बात है तो इस तरह कर लो, नहीं तो आप मेजर करके बनाया करो, ज़्यादा बेहतर होता है। तो बहुत लोग को कंफर्ट महसूस नहीं होता है, तो बहुत लोग मेजरमेंट नहीं देते हैं, लेकिन मेरे पास मेजरमेंट प्रॉपर आता है, इसलिए मैं बता रहा हूँ अपने तरीके से। आप लोग को दिक्कत होता है तो इस तरह कर लो। तो यहाँ पे देखिए डेढ़ से पौने दो इंच आप बढ़ा सकते हो, दो इंच, डेढ़ इंच भी बढ़ा सकते हो, पौने दो भी बढ़ा सकते हो। तो आपको थोड़ा लूज चाहिए आपके यहाँ पे थाई पे, तो आप थोड़ा सा ज़्यादा करके पौने दो इंच पे कर लेना। बहुत लोग को क्या है कि यहाँ पे तकलीफ़ होता है, टाइट महसूस नहीं होना चाहिए, तो पौने दो आप कर सकते हो। तो थाई देखिए कितना इंच निकला है, कम से कम साढ़े दस के करीब निकला है। तो इसको हम इस तरह से फोल्ड कर देंगे। तो ये फोल्ड करेंगे, जहाँ भी जितना भी सेंटर हमारा निकलता है उस पर निशान लगा देंगे। तो इस तरह से सेंटर निकल जाता है। तो इस तरह से सेंटर निकालेंगे तो अच्छी तरह से ये बराबर बैठता है।
नहीं भी निकालोगे तो चलता है इस चीज़ में। जो मैं cutting बता रहा हूँ ये ट्राउज़र नहीं है, लेकिन इसमें भी अगर कर लोगे तो तरीके से हो जाएगा। और जितना वो सेंटर बचा था उतना ही उधर नीचे लगा लेंगे, यानी दोनों को इक्वल कर लेंगे, यानी कपड़े की तार हमारे यहाँ स्ट्रेट होना चाहिए बिल्कुल। तो इस तरह से क्या होता है कि कभी भी ऐंठन नहीं आता है। तो इस तरह से मैंने निशान लगा के सीधा आपको दिखा दिया। अब यहाँ पे जो भी बॉटम आपने नापा है, यानी कि नाप के भी बहुत लोग करते हैं यहाँ पे कि कितना चाहिए तो नाप लेना चाहिए। अगर आपने नापा है तो जितना भी नापा है उस हिसाब से यहाँ पे डिवाइड करके आप कर सकते हो। तो पहले हाफ हाफ पे इस तरह डिवाइड कर लो, अगर बैक बढ़ाना है तो थोड़ा माइनस पे कर लेना है। तो इस तरह से मैं अपने हिसाब से लगा रहा हूँ, आप अपने हिसाब से यहाँ लगा लेना। तो देखिए जितना भी लगा रहा हूँ उसके हिसाब से आप कर सकते हो। तो देखिए साढ़े चार साढ़े चार इंच का मैंने यहाँ पे लगा लिया, यानी नौ इंच ये होता है तो टोटल अठारह इंच होता है। एक इंच बैक बढ़ा देंगे यानी कि उन्नीस इंच हो जाएगा। तो आपको उन्नीस इंच चलता है तो उन्नीस इंच का रखो, और नहीं तो आपको ज़्यादा रखना है तो थोड़ा और ढीला कर दो यहाँ पे, यानी और ब्रॉड कर दो, अच्छी तरह हो जाएगा। तो इस तरीके से मैंने शेप दे दिया। तो जो शेप उधर दिया वही शेप हम इधर दे देंगे, थोड़ा चेंजिंग के साथ में। तो इस तरीके से हमारा ये हो जाएगा। तो ये देखिए किस तरह से जैसे ट्राउज़र कटता है उसी तरह से cutting करना है इसको। तो ये हमारा यहाँ पे फाइनल हो गया। अब यहाँ पे क्या करना है कि हमको सीधा थोड़ा सा हल्का झुका देना है, यानी इन साइड के एरिए को हल्का सा क्वार्टर इंच झुका देना है। तो झुकाने से ये होता है कि अंदर की तरफ खींचेगा नहीं। बहुत लोग का ये इन साइड खींचता है, इसके लिए मैं ये तरीका बता रहा हूँ। वैसे मेरा cutting खींचता नहीं है, फिर भी आप इस तरह से कर लेना, आपको कुछ भी दिक्कत होता होगा तो ख़त्म हो जाएगा। तो इस तरह से हल्का सा झुका लेना है, ठीक है। अभी मैंने इस तरह झुका के निशान लगा लिया, अभी हमारा हो गया। अभी देखिए यहाँ पे शेप दे देंगे, जो भी हम राउंड शेप देते हैं, यानी कि अप्लाई का जो भी है हम देते हैं उस तरह का हम दे देंगे। तो देखो इस तरह मैंने दे दिया है, ये हमारा फ्रंट का मार्किंग हो गया। अभी क्या करना है, यहाँ पे कम से कम पौना इंच उतार देना है, यानी कि आपका जो मेजरमेंट है उस हिसाब से थ्री फोर इंच काफ़ी है, वैसे एक इंच उतारा जाता है, ठीक है। तो मैं इतना उतार के इस तरह से मार्किंग कर दिया। अब क्या करेंगे कि आपको वेस्ट फिटम फिट करना है, यानी जो भी मेजरमेंट है देखिए सेवन इंच पे आपका आता है तो ये दो इंच के करीब बढ़ रहा है। तो इस तरह नहीं करना है, शेप थोड़ा उधर और थोड़ा इधर, हमको पहले एक शेप मार लेना है। तो आधा इंच उधर और आधा इंच इधर, इस तरह से करके पहले शेप को हम कर लेंगे। तो मैं सिर्फ ऐसा मार्किंग करके आपको दिखा रहा हूँ कि इस तरह से किया जाता है जब भी हम डाट वाला करते हैं, यानी फिक्स बेल्ट cutting करते हैं। तो, तो इस तरीके से दोनों आइडिया मैं बता दे रहा हूँ। इलास्टिक वाला ही हम करेंगे, लेकिन मैं आपको आइडिया बता रहा हूँ कि इस तरह से किया जाता है, ठीक है। तो इस तरह करके और जो बीच में बचेगा एक इंच उसका हम डाट लगा लेंगे। तो इस तरीके से ये हो जाता है। तो इस तरह से cutting करके आप बना सकते हो। तो देखिए मैं बता रहा हूँ, इस तरह शेप लगा के भी दिखा देता हूँ आपको, ताकि आप अच्छी तरह समझ लो और अच्छी तरह से cutting करके आप बना सको अपने लिए। तो बहुत दिन पहले आपने रिक्वेस्ट किया था मुझे कि ये किस तरह cutting होता है बताइए, तो मैं बता रहा हूँ, आपके समझ में अगर आता होगा तो इस तरह से ट्राई करके देख लेना। इसीलिए मैं बहुत स्लो बता रहा हूँ आपको, शायद आप लोग को बहुत बहुत लोग को समझ में नहीं आता है, क्योंकि हर चीज़ हर आदमी cutting नहीं कर पाता है, इसलिए दिक्कत तो होती होती है, मुझे पता है।
इसीलिए मैं जो है ये सारी चीज़ें मैं कटिंग करके सबको नहीं बताना चाहता हूँ, क्योंकि बहुत सारे ऐसे ऐसे कटिंग है जो लोगों के समझ में नहीं आएगा। इसीलिए हल्का सा हल्का चूज़ करके मैं कटिंग करने की कोशिश करता हूँ। इसीलिए आप लोग से पूछता हूँ कि आप लोग बताओ क्या चाहिए आप लोग को, क्योंकि मैं अपने हिसाब से करने लगूँ। सब वाइट वाइट गाउन यानी वेडिंग गाउन तो आप लोग देखोगे नहीं, वो चैनल भी नहीं चलेगा और आप लोग भी बोर हो जाओगे ये क्या दिखा रहे हैं। तो इसलिए मेरे मेरे पास जो बनता है सब हैवी हैवी बनता है। तो इसलिए जो है मुझे ये टाइम मिलता है तो ये पेपर कटिंग वगैरह करके दिखा देता हूँ, ठीक है। तो देखिए मैं इस तरह से डाट वाला कर लिया, यानी फिक्स बेल्ट आपको करना है, यानी कि फ्रंट बेल्ट और पीछे इलास्टिक करना है तो भी, और फिक्स एकदम आगे पीछे सेम करना है तो भी, इस तरह से डाट वाला करना है। और नहीं तो हम कटिंग तो हम उस पर ही करेंगे इलास्टिक वाले पे। तो इस तरह से पहले हम कटिंग करके आपको दिखा दे रहे हैं। कटिंग मैं मार्किंग पे ही कर रहा हूँ। जब आप कपड़े पे जब कटिंग करोगे तो मार्किंग छोड़ते हुए करना है। तो मैं इसको कपड़े पे भी कटिंग करके आपको दिखाई देता हूँ कि किस तरह से कपड़े पे किया जाता है, ठीक है। तो फ्रंट का कटिंग हो गया, बैक करेंगे तो इस तरह बराबर रखेंगे। अभी इलास्टिक वाले के हिसाब से मैं चल रहा हूँ, जैसा है वैसा तार इसको भी बराबर रखना है, जैसे मैंने रखा है उसी तरह रख लेना है। तो ये मेजर करके चेक कर लेना है कि ये बराबर एक जैसा है या नहीं है। तो आपको थोड़ा भी इधर उधर लगता है तो ये बराबर कर लेना है। यानी ये कपड़े के तार के लिए होता है कि कपड़ा हमारा स्ट्रेट होना चाहिए, जो भी हम कपड़ा बिछाए हैं कटिंग के लिए। तो ये ज़रूरी है, इस तरह कर लोगे तो एकदम इक्वल अच्छी तरह से बराबर बैठता है। बहुत लोग आड़ा खड़ा कटिंग करते हैं वो बराबर नहीं होता है, प्रॉब्लम होता है। तो इस तरह से आपको कर लेना चाहिए बराबर करके। अभी देखिए मैं यहाँ पे डेढ़ इंच के करीब उठा रहा हूँ, पौना इंच में यहाँ उतारा था फ्रंट में, पौना इंच बैक का समझो, ये एक इंच भी उठा सकते हो ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। तो पौना इंच काफ़ी है क्योंकि हमारा वेस्ट और हिप वगैरह ज़्यादा नहीं है। जिसका बम बड़ा होता है उसके लिए इस तरह से किया जाता है, यानी ज़्यादा से ज़्यादा पीछे उठाया जाता है और यहाँ पे थाई पे भी लूज़ दिया जाता है तो अच्छी तरह बैठता है। अब जो लूजिंग देना है आपको यहाँ बैग में दे सकते हो, ठीक है। और यहाँ पे कम से कम तीन इंच पे लगा लेना है और इस तरह करके हम निशान को सेप लगा लेंगे। अभी देखिए बराबर पे मैंने निशान लगाया, अब यहाँ पे नीचे आके पौना इंच के करीब नीचे जाना है। ये अभी भी ये और शॉर्ट होना चाहिए, लेकिन मैंने पौना इंच पे लगा के आपको दिखाया है कि इस तरह से करके पहले कर लो। और जो भी बैग में लूजिंग देना है इलास्टिक वाला है तो थोड़ा ज़्यादा लूजिंग के साथ आप बना सकते हो। तो जो भी आपको कंफर्ट महसूस हो उस तरीके से कर सकते हो। मैं अपने तरीके से लगाया, आप अपने तरीके से कर सकते हो। अब यहाँ पे क्या करना है, कम से कम एक सवा इंच का यहाँ पे ऐसा बढ़ा लेना है, ज़्यादा भी बढ़ा सकते हो, आपकी मर्जी है। उस तरीके से करके लूजिंग के हिसाब से कर लेना है और यहाँ पे हम शेप दे देंगे। तो जिस तरह का शेप हमने उधर दिया था, यानी कि फ्रंट में दिया था, उससे ज़्यादा ये शेप देना है। तो ये जैसे पैंट कटता है उसी तरीके का है, बाकी कुछ अलग नहीं है। अब इस तरह से निशान लगा लेंगे और यहाँ पे और थोड़ा सा झुका लेना है, बैक को भी और क्वार्टर इंच झुका लेना है। इस तरह झुकाओगे तो ही अच्छी तरह से ये जब ये फोल्ड होगा तो अपनी जगह पे जाके बैठेगा और ज़रा भी आपके ये कटिंग में यानी कि बल नहीं आएगा। बल मतलब कि बहुत लोग का पैर जो होता है लंबा ऐंठ जाता है, इसमें मेरे कटिंग में नहीं आता है, बिल्कुल परफेक्ट सीधा आता है। तो कैसे आता है मैं टर्न करके भी अभी आपको दिखा दूंगा। तो बैक का मैंने किस तरह रखा है, मार्किंग पे ही कटिंग करना है, जब कपड़े पे जाएंगे तो बढ़ा के करना है। तो इस तरीके से देखिए मैं किस तरह से कटिंग कर रहा हूँ, उसी तरह से आपको कर लेना है। अभी मैं मिला के मैच करके आपको दिखाता हूँ कि बराबर कटिंग हुआ कि नहीं। तो इस तरह टर्न करके चेक कर लेना है। तो ज़रा भी ये छोटा बड़ा है तो बराबर यहीं पर कर लेना है, ताकि ये बराबर जो कटिंग हुए बराबर बैठे। तो देखिए अभी भी ये कटिंग करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे हम इस तरह टर्न करके इसको हम जितना भी एक्स्ट्रा है कटिंग कर देंगे तो ये बराबर हो जाएगा। इस तरह से मिला के कटिंग करेंगे तो बराबर होता है, परफेक्ट होता है। आप अंदाजे से कुछ भी कटिंग करके नहीं है, मैं सब नाप नाप के कटिंग करता हूँ ताकि कोई भी किसी भी कारीगर को दिक्कत ना हो या मुझे भी कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि मुझे जो चाहिए वो मिलना चाहिए। इसीलिए मैं पहले ही इस चीज़ से सतर्क रहता हूँ कि कोई भी गलती मेरे कटिंग में नहीं होना चाहिए, ताकि कारीगर हम पे इल्ज़ाम लगाए कि आपकी कटिंग गलत है। तो इसलिए देखिए अभी ये कटिंग हो गया ऊपर का। आपको ये इस तरह का प्लीटिंग मार के मैं दिखा देता हूँ। प्लीटिंग वाला चाहिए तो इस तरह प्लीटिंग करके आप कर सकते हो। आपको प्लीटिंग वाला नहीं चाहिए, गेदर वाला चाहिए, गेदर वाला कर सकते हो। आपको जो भी चाहिए, पैनल वाला चाहिए पैनल वाला कर सकते हो। आपको क्रॉस कट में चाहिए अम्ब्रेला, वो भी कर सकते हो। तो इस तरह का मैं रख के आपको दिखा रहा हूँ कि किस तरह करना है। वैसे मैं अभी कटिंग करके आपको दिखा दूंगा क्रॉस कट में, यानी क्रॉस कटिंग करेंगे तो किस तरह का दिखाई देगा। तो इस तरह से मैं ये करके आपको दिखा दिया। तो यहाँ पे रखेंगे और इस तरह से हो जाएगा। तो आपको ज्वाइंट साइड में नहीं देना है, साइड का पहले पैक कर लेना है, यानी कि ऊपर का पार्ट, और उसके बाद हम ज्वाइंट करेंगे तो सिर्फ इन साइड एरिया में आपको ये नीचे वाले पार्ट का ज्वाइंट आएगा, बाकी ये साइड में साइड की तरफ नहीं आएगा। तो इस तरीके से एक ही ज्वाइंट पे ये बनेगा नीचे का घेरा। तो उस तरीके से प्रॉपर समझ के अच्छी तरह बना सकते हो। अब ये हटा दिया मैं और यहाँ पे नाप के आपको दिखाता हूँ कि कितना हमारा ये निकला है। उसी हिसाब से हम ये क्रॉस कटिंग को कटिंग करेंगे, यानी वो फिक्स कटिंग होता है, इसलिए हमको नाप लेना है कि कितना ये निकला है। तो जितना भी है इसको हम इस तरह काउंट कर लेंगे और उसके बाद हम कटिंग करके आपको दिखाते हैं कि किस तरह से कटिंग करना है नीचे वाले पार्ट को। तो हम क्रॉस में कटिंग करके आपको दिखा देते हैं अम्ब्रेला में। तो जो भी हमारा लेंथ ऊपर का है मैंने सेवनटीन इंच रख दिया है। क्यों रखा है, सोलह पे कटिंग किया था, एक इंच का बेल्ट का मैंने माइनस नहीं किया था। तो आपको सत्रह इंच रखना है तो सत्रह रखो, सोलह रखना है तो आप एक इंच माइनस करके कटिंग कर लेना। तो मुझे सत्रह चाहिए था, ये किसी के लिए मैं बना रहा हूँ, तो मेजरमेंट लगभग मैच हो रहा था, तो इसीलिए मैं आपको कटिंग करके दिखा दे रहा हूँ। तो देखिए इस तरह से क्रॉस कर लेना है घेरे को, नाप के जितना मैंने नापा था उतना बराबर निकल जाएगा। उसके बाद हम इसको कटिंग कर देंगे। तो इस तरह से कटिंग करेंगे तो ये ज़्यादा क्रॉस नहीं है, ज़्यादा घेरा नहीं निकलेगा, लेकिन फिर भी मैं आपको तरीका बता रहा हूँ, ये भी चल जाता है। और ये सब कटिंग करना है तो फॉली कपड़े में करना चाहिए जिसका फॉल अच्छी तरह से आए। और आप क्रॉस करके वहाँ पे प्लीटिंग भी कर सकते हो और ज़्यादा, यानी क्रॉस मैंने कटा है, नाप के काटा है, आप बढ़ा के कटिंग करके वहाँ भी प्लीटिंग या गेदर करके करोगे तो अच्छी तरह से अम्ब्रेला फुल घेरे के साथ आएगा। या डबल डबल घेरा करना है तो भी आपके पास फैब्रिक है तो उस तरह डबल अम्ब्रेला कटिंग कर सकते हो, ठीक है। अभी देखिए जो भी हमारा ऊपर का पार्ट है उतना माइनस करके और इस तरीके से रख के जो भी लेंथ है उसको हम निकाल के कटिंग करेंगे। यानी थर्टी नाइन है तो थर्टी नाइन के हिसाब से थोड़ा बढ़ा के हम कटिंग कर लेंगे तो हो जाएगा। तो इस तरीके से रख के मेरा तरीका देखो किस तरह से है कि मैं जो है ऐसा बिछा के नहीं कटिंग करता हूँ और इस तरह से करके बराबर करके कटिंग कर देता हूँ। तो इस तरह मैंने थोड़ा बढ़ा के लिया है, बाद में हम छाँट देंगे, ठीक है। अभी मैं दूसरा पार्ट बिछा के भी दिखा देता हूँ कि बिछा के टाइट कपड़ा है तो आप कर सकते हो, शॉर्ट है तो कर सकते हो, ज़्यादा फ्लेरी है तो आप कर ही नहीं पाओगे, ज़्यादा लूज़ है तो आप कर ही नहीं पाओगे, इसलिए जो है बिछा के नहीं करना है। तो देखो मैं बिछा के भी आपको दिखा दिया कि इस तरह से टेबल पे हम कटिंग कर सकते हैं अगर घेरा छोटा है तो। तो इस तरह से दोनों चीज़ हो जाता है, ऐसा नहीं है। लेकिन आप बड़े बड़े घेरे जो होते हैं, बड़ा बड़ा आउटफिट ड्रेस होता है, गाउन होता है, उसकी क्रॉसिंग आप नहीं कर पाओगे उस तरीके से। तो ये कटिंग हमारा हो गया, इस तरह से दोनों पार्ट हमारे कट गए आगे पीछे के, यानी दोनों पैरों के कटिंग हो गए इस तरह से। अब क्या करेंगे, इस तरह से रख के आपको दिखा रहे हैं कि किस तरह का ये दिखेगा। और इस तरह से रख के अभी मैं stitching करके भी आपको दिखाता हूँ, तो ये बराबर आ जाएगा। दोनों पार्ट को ज्वाइन करके करेंगे तो ये परफेक्ट आ जाएगा। तो इसकी कटिंग हमने कर दिया। अब जो है हम इसको कटिंग करके आपको दिखाते हैं कि इसको किस तरह करना है। तो ये दो पार्ट हमने फोल्ड किया है, इस तरह से रख लेना है और इसको इस तरह बिछा के मार्जिन छोड़ते हुए कटिंग करना है। तो जैसे मैं कटिंग कर रहा हूँ उसी तरह से आपको कटिंग करना है। तो देखिए किस तरह से कटिंग हो रहा है, इसी तरह से कटिंग करते जाओगे परफेक्ट कटिंग हो जाएगा। तो इस तरह से मार्जिन छोड़ते हुए देखो मैंने किस तरह का है, जितना पकड़ के हम stitching करते हैं उतना ही छोड़ते हुए जाना है और इस तरह से कटिंग कर लेना है। यानी कि बराबर कटिंग हम कर लेंगे, जिस तरह से हमारा फर्मा है उसी तरीके से करना है। इस तरह करके कटिंग करेंगे तो ये परफेक्ट होता है, बराबर होता है। तो ये पार्ट हमारा बैक का है, बैक का हमने कटिंग कर लिया। अब इसमें इलास्टिक लगाना है तो कोई डाट उट का निशान लगाने की ज़रूरत नहीं है। फ्रंट को भी हम रखेंगे जिस तरह से मैंने रखा है इसी तरह से रखना है। और ये भी दो पार्ट है, दो पार्ट ये भी कटिंग करेंगे। तो इस तरह से कर लेंगे तो बराबर हो जाता है। तो इस तरह समझ के आप कटिंग करोगे या बनाओगे परफेक्ट हो जाएगा। तो देखिए मैंने पहले घेरा कटिंग किया यानी क्रॉस पार्ट को, और ये दो पार्ट हमने इसको भी कटिंग कर लिया। यानी कि ये क्रॉस में नहीं होता, ये सीधा में ही होता है। खड़े कपड़े में करना है, लेकिन मेरे पास खड़ा कपड़ा नहीं था, आड़े में मैंने किया है। तो जो हमारे पास रेडी कपड़ा आता है उसमें से मैंने एडजस्ट करके बनाया है। तो इस तरह से मेरा कटिंग हो गया। अब देखिए मैंने stitching कर लिया किस तरह किया है। अभी देखिए हमने इसे नी के ऊपर हमने बॉर्डर भी लगा दिया है, लेवल भी लगा दिया है। जो भी हमारा देखिए फ्रंट कितना शॉर्ट है और बैक कितना लंबा है। तो इस तरह पैंट की तरह कटिंग करोगे तो बराबर होगा। बहुत लोग जो है नॉर्मली कटिंग करके नॉर्मली बनाते हैं, वो बेहतरीन नहीं होता है, अच्छा नहीं होता है। तो ये क्रॉस पार्ट देखिए मैंने किस तरह से लेस लगा के कर लिया है। आप लोग को ये मेरा cutting stitching पसंद आता है तो मेरे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो, दोस्तों में शेयर ज़रूर करो। तो देखिए किस तरह से मैंने किया, पूरा इसमें आपको डिटेल में शायद नहीं दिखता होगा, लेकिन बहुत ही कम घेरा आया है, क्योंकि मेरे पास सिर्फ दो मीटर ही कपड़ा था, तो दो मीटर में जितना बना मैंने बना दिया है, ठीक है। तो इसलिए जो है कम घेरा आया है। अगर आपके पास इनफ कपड़ा है तो आप अच्छी तरह से कर सकते हो, जैसा चाहिए वैसा फ्लेयर करके कर सकते हो। लेकिन फिनिशिंग और फिटिंग देख लो, ये मैंने इलास्टिक वाला बनाया, कितना बेहतरीन आपको दिखता होगा। तो इस तरीके से बना के ट्राई कर लो जिसको भी बनाना है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये मेरा कटिंग पसंद आएगा। और चलिए वीडियो एंड करते हैं। अल्लाह हाफिज़।